हलो फ्रेंड्स नेटो क्रियेशन चैनल में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज हम पाइन एपल बनाना सीखेंगे जिसके लिए हमने तीन कलर में उनली है सभी उन 4 प्लाई है और 10 नमबर की क्रोसिया तो फ्रेंड्स आपको मेरा या वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और सेर करें बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो चलि एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच चेन बनाएंगे और इसे लास्ट वले चेन के साथ इस तरीके से स्लिप कर देंगे और फिर हम यहाँ एक चेन बना लेंगे यहाँ पे हम दस सिंगल क्रोशिय बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नव, दस, दस टैम सिंगल क्रोशिय बनाएंगे और इसे यहाँ पे इस तरीके से लॉप कर देंगे फिर अब हम यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे और इसी चेन में हम तीन टैम सिंगल क्रोशिय बनाएंगे इस वाले चेन में इसे एक सिंगल क्रूसिय बना लेंगे और फिर हम यहां फेर अब भगल वाले चेन में देखेंगे इसमें हम फिर चार टाइम सिंगल डबल क्रूसिय बनाएंगे एक, दो, तीन, चार और फिर इस वाले चैन में एक सिंगल क्रोश यहाँ फिर से यहाँ फिर हम चार टाइम बनाएंगे डबल क्रोश यहाँ तीन, चार फिर यहाँ एक सिंगल क्रोश यहाँ फिर इसमें चार टाइम डबल क्रोश यहाँ एक, दो, तीन, चार और फिर एक सिंगल क्रोश यहाँ फिर यहाँ हम एक, दो, तीन, चार टाइम डबल क्रोश यहाँ और फिर यहाँ एक सिंगल क्रोश यह इस तरीके से श्लिप कर देंगे तब दूसरे कलर के उन लिच करेंगे देखें यहाँ पे श्लिप करने के लिए हमने यहाँ पे दूसरे कलर के उन लगाएंगे और यहाँ हम एक सिंगल क्रोश यह बनाएंगे फिर इन सभी में एक-एक सिंगल क्रोश यह बनाते जाएंगे देखें यहाँ हम तीन टाइम सिंगल क्रोश यह बनाएंगे और फिर यहाँ इस वाले सिंगल क्रोश यहाँ बनाए हैं इसी के नीचे यहाँ से हम एक सिंगल क्रोशिय बनाएंगे फिर यहाँ एक सिंगल क्रोशिय बनाएंगे यहाँ पर हम तीन सिंगल क्रोशिय बनाएंगे और फिर यहाँ यहाँ यह वाला चेन छोड़ देंगे और यहाँ इस नीचे से देखे इस वाले चेन से हम हम एक सिंगल कुर्शे बनाएंगे फिर यहां हम तिन टाइम सिंगल कुर्शे बनाएंगे एक दो तीन और फिर यहां मीचे से फिर यहां तीन टाइम से नलकुशिया एक दो तीन और फिर यहां मीचे एक दो तीन और फिर यहां नीचे और फिर से हम यहां इस चेन के साथ स्लेप कर देंगे इसको यहीं पर छोड़ देंगे अब फिर से फिला कलर का उन लेंगे और फिर यहां हम एक चेन बना लेंगे और यहां से स्लिप करते हुए हम बीच में आएंगे यहां और यहां हम फिर से एक दो तीन चार इस बार हम सेम चेन में पाच डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर यहां हम बीच में एक दो इस वाले चेन में हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से यहां पे हम एक दो फिर यहां हम पाच टाइम डबल क्रोशिया बनाएंगे तीन चार पांच डबल क्रोसिया बनाएंगे और फिर एक चेन छोड़के दूसरा चेन में हम एक सिंगल क्रोसिया बना लेंगे फिर से यहां हम पांच टाइम डबल क्रोसिया बनाएंगे देखिए इसी तरीके से यहां एक सिंगल क्रोसिया और इस वाले चैन में 5 टाइम डबल क्रोसिया, फिर यहाँ एक सिंगल क्रोसिया और फिर यहाँ 5 टाइम डबल क्रोसिया बना लेंगे, देखे हमने यहाँ एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच, फांच, डबल से बनाली है अब हम यहां पर दीए यहां एक सिंगल कुरुशिय बना लेंगे है और फिर से अब हम इस वाले उनको यहीं छोड़ देंगे और इस वाले उन से फिर हम बनाएंगे यहां हम नीचे से बनाएंगे एक सिंगल पूस लिए फिर यहां एक दो ते चार फिर यहां नीचे से एक सिंगल पूस लिए फिर यहां दो त्इन चार पांच आप पांच सिंगल पूस बना लेंगे और फिर यहां देखिए इस वले नीचे से हम एक सिंगल पूस बनाएंगे फिर यहां एक, दो, तीन, चार, पांट, फिर यहाँ नीचे, फिर यहाँ पांट, इसी तरीके से हम यहाँ तक बना लेंगे, हमने यहाँ तक बना ली है, सभी में एक-एक सिंगल क्रोसिया, अब हम इसे इस धागे को यहीं छोड़ देंगे, और इस वाले धागे से हम इसे लॉब और फिर इस वाले में हम एक चेन सिंगल कुरुशिया बनाएंगे यहां से एक चेन बनाएंगे यहां से स्लिप करेंगे दो और इसमें हम एक सिंगल कुरुशिया बनाएंगे इसके बाद हम यहां पर पांच टाइम फिर से डबल कुरुशिया बनाएंगे एक दो तेन चार पांच और फिर यहां एक दो छोड़ देंगे तीसरा में हम तीसरा चेन में एक सिंगल कुरुशिया बनाएंगे और फिर एक दो छोड़ देंगे फिर यहां हम तीसरा चेन में पांच टाइम डबल कुरुशिया बनाएंगे एक दो तीन चार पांच और फिर एक दो चेन छोड़के तिस्टा चेन में फिर से एक सिंगल क्रोश यह इसी तरीके से हम पूरा लाइन यहां तक कम्प्लीट कर लेंगे हमने यहां तक बना ली है एक दो तीन चार पांच टाइम पच पच डबल क्रोश यह बना ली है अब हम यहां पर दिखें दो चेन छोड़के यहां पर इसे सिलिप कर देंगे और फिर से इस वाले धागे को यहीं छोड़ देंगे और फिर से इस लाल धागे से हम यहाँ पे एक सिंगल कुरुषिय बनाएंगे, फिर इनस भी में एक-एक सिंगल कुरुषिय बनाते जाएंगे, इस तरीके से, यहां हम देखे, पाँच टाइम सिंगल कुरुषिय बना लिए, इसके बाद हम यहां नीचे से, यहां से, जहां यहां हम सिंगल कुरुषिय बनाएंगे, और फिर इन सभी में एक एक सिंगल कुरुषिय बनाते जाएंगे, यहां हम पाँच सिंगल कुरुषिय बनाएंगे, तीन, चार, पांच और फिर एक यहाँ नीचे से और फिर यहाँ पांच इसी तरीके से हम देखे एक दो तीन लाइन बन गए एक दो तीन देखे एक दो तीन लाइन बन गए यहाँ पर एक दो तीन लाइन और बना लेंगे पांच पांच सिंगल क्रोसिया देखे तीन लाइन हम और बना लेंगे उपर में छे लाइन हो जाएगा हमारा देखिए फिर हमने छे लाइन बना ली है देखिए एक दो तीन चार पाँच छे छे लाइन बना ली है अब हम इसे यहाँ फिर से शुरू करेंगे तो यहाँ देखिए सबसे पहले हम एक चेन बनाएंगे और यहाँ इस तरीके से सिलिप करेंगे दो टैम और यहाँ एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे फिर यहाँ हम एक चेन बनाएंगे और यहाँ एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे और फिर यहाँ हम फिर से एक दो तीन चार चार टाइम डबल कुरुसिया बनाएंगे और फिर एक दो चेन छोड़के तीसरा चैन में हम एक सिंगल कुरुसिया बना लेंगे यहां हम पांच डबल कुरुसिया बना रहे थे फिर अब हम यहां चार डबल कुरुसिया बनाएंगे यहां फर्स्ट लाइन में हम चार डबल कुरुसिया बनाएंगे यहां देखे फिर एक दो चैन छोड़ देंगे और तीसरा चैन में हम फिर से चार टाइम डबल कुरुसिय बनाएंगे एक दो तीन चार चार डबल कोर्षिय बनाएंगे और फिर एक दो चैन छोर के तिसरा चैन में हम फिर से एक सिंगल कोर्षिय बनाएंगे और फिर एक दो चैन छोर के तिसरा चैन में हम चार टाइम डबल कोर्षिय बनाएंगे एक दो तीन चार और फिर एक दो चैन छोर के तिसरा चैन में फिर से एक सिंगल कोर्षिय और फिर एक दो छोर के तिसरा चैन में फिर से चार टाइम डबल कोर्षिय और फिर एक दो चोर क आपनेे है ? देखे यहां तक, हमने चार चार डबल क्रोशिय बना ली है ? अब हम यहां पर! इल घुन तरॉ आपने छोड़ दे अर देखे इस वले हमेफिर его करने है, और यहां एकषीय बना लेख nodig और नकिलाने माई कि मेर सबहना चेंखे दाद को uğ सार फ़ले है और फिर से यहाँ हम देखे घटाते जाएंगे एक फंदे निकाले फिर एक और निकालेंगे और इन तीन फंदों को हम एक साथ इस तरीके से एक डव सिंगल प्रू से बनाएंगे फिर एक फिर से दो और फिर यहां एक फिर एक फिर एक फिर एक इस तरीके से हम दो का एक करेंगे फिर यहां दो बनाएंगे और फिर यहां बनाएंगे एक और फिर यहां हम दो का एक करेंगे फिर यहां दो टाइम बनाएंगे सिंगल क्रोशिया और फिर देखिए यहां से हम एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे और फिर यहां हम दो का एक करेंगे फिर यहां दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे पहले हम इस धागे को अब कट कर देंगे यहां पर अब इसका जरूरत नहीं है फिर हम यहां दो का एक बनाएंगे फिर दो सिंगल कुरूसिया फिर यहां इसे हम सिलिप कर देंगे फिर यहां एक चैन बनाएंगे फिर यहां एक सिंगल कुरूसिया बनाएंगे और फिर यहां हम दो का एक करेंगे देखे, फिर एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर यहां दो का एक करेंगे, फिर एक सिंगल क्रोशिया, फिर यहां हम दो का एक करेंगे, फिर एक सिंगल क्रोशिया और फिर हम यहां दो सिंगल क्रोशिया को एक करेंगे फिर यहां एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और फिर यहां दो का एक करेंगे और फिर से यहां एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से यहां दो का एक करेंगे फिर यहां एक सिंगल क्रोश्य बनाएंगे और यहां स्लिप कर देंगे यहां हमारा दो लाइन बन गया देखिए अब हम इसमें रूई डालेंगे देखिए इसके बीच में हम रूई भरेंगे इस तरीके से देखिए हमने इसमें रूई डाल दी है अब हम इसमें फिर से इसी तरीके से दो का एक करते हुए बुनेंगे अब सभी में हम दो का एक बनाएंगे सभी चेन में हम दो दो टाइम फंदे निकालेंगे और इसे एक कर देंगे इस तरीके से सभी को हम दू का एक बनाएंगे अब हम इस धागे को भी कट कर देंगे देखिए यह हमारा पाइनेपल बन गिया है अब हम इसमें पत्ते बनाएंगे देखिए अब हम पत्ते बनाने के लिए यहाँ पे चेन बनाएंगे पहले एक, दो, तीन, चार, पाट, छे, सार, आठ, नो, दस, ग्यारा एक ग्यारा चेन बनाएंगे और फिर एक, दो, तीन, तीन चेन छोड़के चौथा चेन में हम एक डबल कुर्सिया बनाएंगे एक, दो, दो टाइम डबल कुर्सिया बना लेंगे और एक चेन तीन हो गए देखिए यहाँ पे हम दो डबल कुर्सिया बनाएंगे और एक और डबल कुर्सिया बनाएंगे तीन डबल कुर्सिया बन गए अब हम यहाँ पे एक हाफ डबल कुर्सिया बनाएंगे एक, दो, और एक तीन तीन टाइम हाफ डबल कुर्सिया बनाएंगे और फिर एक हम सिंगल कुर्सिया बनाएंगे यहाँ और फिर इस वाले चैन में भी हम एक सिंगल कुर्सिया बनाएंगे एक, दो, और यहाँ सेम चैन में हम तीन टाइम सिंगल कुर्सिया बनाएंगे और फिर इसके बगल वाले चैन में फिर से हम एक टाइम सिंगल कुर्षिया बनाएंगे और फिर अब हम यहाँ तीन हाफ डबल कुर्षिया बनाएंगे एक, दो, तीन, तीन टाइम हाफ डबल कुर्षिया बनाएंगे और फिर तीन डबल कुर्षिया एक दो तीन तीन डबल कोशिया फिर एक, दो, तीन तीन चेन बनाएंगे और फिर यहां हम इसे स्लिप कर देंगे और फिर इसे भी हम कट कर देंगे इस तरीके से यह हमारा पती बन गए इसी तरीके से हम साथ पती और बना लेंगे टोटल आठ पती बनाएंगे देखिए हमने इस तरीके से आठ पती बना ली है अब हम इसमें सिलाई करेंगे देखिए ऐसे इस तरीके से हम यहां इसमें सिल देंगे ऐसे इसे रखेंगे और यहां हम इसमें सिल देंगे झाल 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 देखिए चार पती सिल गए अब हम फिर से यहाँ पे सिल लेंगे इस तरीके से झाल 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 यह लास्ट वाले पती हम यहाँ पे लगाएंगे अब हम इसमें गाट लगाके देखिए इस धागे को भी कट कर देंगे और देखिए यह हमारा प्यारा सा सुंदर पाइनेपल बनके प्यार है यह देखिए खुबसूरत आप इसे घर को सजाने के लिए बना सकते हैं बच्चों को खेलने के लिए भी बना सकते हैं इसे देखिए खुबसूरत है और प्यारा सा भी है यह देखिए तो फ्रेंड आपको मेरा यह वीडियो पसंद आए तो मेर प्रेयाने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें वीडियो देखने के लिए थेंक्यू